नमस्कार मित्रों, मैं हूं योगाचार्य तारादत्त। स्वागत है आपका सिद्धि योगा में। हम लोग करने जा रहे हैं चंद्रभेदी प्राणायाम, यानी कि चंद्र ऊर्जा का भेदन। चंद्र ऊर्जा का प्राणों के द्वारा भेदा जाता है, जिसके द्वारा हम लोग प्राणों की शुद्धि करते हैं और उसमें सुचारू रूप से ऊर्जा के संचार के प्रवाह को बढ़ाते हैं, जिससे जुड़े हुए हमें अनेकों लाभ अपने जीवन में दिखलाई देते हैं। जैसे कि यदि आपका मन चंचल हो रहा है, बहिर्गामी हो रहा है, बहिर्गामी का मतलब है एक्सट्रोवर्टेड, कि आपका मन बहुत ज़्यादा बाहरी चीज़ों में उलझा रहता है, चिंताओं में उलझा रहता है, तरह-तरह की चीज़ों को सोचता है, परंतु स्थायी नहीं रह पाता है। दिमाग आजकल के दिनों में बिल्कुल भी ग्राउंडेड नहीं है, हवा में ही तैरता रहता है। बहुत सारे कामों को आप शुरू करते हैं परंतु आप ख़त्म किसी भी काम को नहीं कर पाते हैं। पढ़ाई इत्यादि में मन नहीं लगता है, काम में ठीक से मन नहीं लग पाता है। इस तरह की कई सारी समस्याएं आपके जीवन से जा सकती हैं चंद्रभेदी प्राणायाम के द्वारा। चंद्रभेदी प्राणायाम सोने के लिए भी बहुत ही मददगार साबित होता है। तो जो लोग योग के अभ्यास को समझते हैं, प्राणायाम को समझते हैं, उन्हें मालूम होगा कि चंद्रभेदी प्राणायाम के अनेकों लाभ जीवन में देखने के लिए मिलते हैं। दो तरह से ऊर्जा का प्रवाह चलता है। एक होता है सूर्य रूप में, यानी कि बहिर्गामी ऊर्जा, एक होता है चंद्र रूप में, यानी कि अंतर्मुखी ऊर्जा। सूर्य ऊर्जा जो बहिर्गामी होती है वो हमें बाहरी चीज़ों के साथ जोड़ती है, परंतु वो ऊर्जा जब बहुत ज़्यादा बहिर्गामी होती है तो उसको संतुलित करने के लिए हमें चंद्र ऊर्जा को अपने अंदर बढ़ाना पड़ता है। यानी कि इसका मतलब है यदि आपकी सूर्य ऊर्जा बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ बहिर्गामी हो रही है, बाहरी चीज़ों में ही आप फंसे रहते हैं और अंदर अपने अंतःकरण में बिल्कुल नहीं झांक पाते हैं, यानी कि आप अपने अपने चंद्र ऊर्जा से आप बहुत दूर हो गए, तो उसके जागरण के लिए हमें चंद्रभेदी प्राणायाम का अभ्यास करना होता है। जैसे जैसे चंद्र ऊर्जा का जागरण होता है तो वो हमारी कॉन्शियसनेस को, हमारी चेतना को बाहर से खींच करके अंदर ले आती है, स्थायी बनाती है, स्टेबल बनाती है, ग्राउंडेड बनाती है। ऐसे में इससे जुड़े हुए आपको अनेकों लाभ अपने जीवन में देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, चिंता, तनाव, थकान से भी आपको मुक्ति करता है, सोने के लिए भी बहुत मदद करता है। इसके अलावा यदि आपके अंदर खाने को को लेकर के मन में बहुत ज़्यादा उतावलापन रहता है, क्रेविंग रहती है, आप औसत से ज़्यादा खाना खाते हैं, तो ऐसे में चंद्रभेदी प्राणायाम आपको बहुत ही मदद करेगा, आपके खाने को संयमित करेगा। तो चंद्रभेदी प्राणायाम इस तरह से कई सारे विकारों में, कई सारी समस्याओं में ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद साबित होता है। चलिए अभ्यास की विधि को समझते हैं और अभ्यास का आनंद लेते हैं। अभ्यास की विधि के लिए सबसे पहले आपको किसी भी सुखात्मक स्थिति में आकर के बैठ जाना है। इस प्राणायाम का अभ्यास यदि भूमि में बैठ के कर सकें तो बहुत ही श्रेष्ठ है। यदि आप जमीन पर नहीं बैठ पाते हैं किसी कारण से, तो आप कुर्सी, सोफा या बिस्तर पर भी बैठ के कर सकते हैं। भूमि पर बैठ के करना सबसे ज्यादा सर्वश्रेष्ठ होता है। चंद्रभेदी प्राणायाम का जो उचित समय होता है वो या तो प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त के समय है, और उससे भी ज्यादा जो सबसे अच्छा समय होता है वो होता है सायंकाल, जब हमारा दिन छिप रहा हो, संध्या का समय। परंतु आप इसके अन्य लाभों को पाने के लिए, जैसे कि नींद को बेहतर बनाने के लिए, आप इस प्राणायाम को सोने से पहले भी कर सकते हैं। काम काज में जाने से पहले इस प्राणायाम का अभ्यास बिल्कुल भी ना करें। हो सकता है कि आपके अंदर इतनी ज़्यादा शांति आ जाए, आपका काम करने को मन ना करे। तो इसी वजह से आपने काम को जाने से पहले इस प्राणायाम को नहीं करना है। हाँ, काम के दौरान यदि आपका मन बहुत ज़्यादा अशांत होता है, स्थायी नहीं रहता है, सिर भारी हो रहा होता है, तो ऐसे में आप चंद्रभेदी प्राणायाम करके इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था इसका समय। भोजन के उपरांत इस प्राणायाम को बिल्कुल भी नहीं किया जाता है। कम से कम तीन से चार घंटे का अंतर आपके भोजन और अभ्यास के बीच में होना चाहिए। तो अभ्यास के लिए हमारी सुखात्मक अवस्था रहेगी। मेरुदंड को सीधा रखने के लिए आपको या तो स्वयं से मेरुदंड को सीधा रखने का प्रयास करें, नहीं तो नीचे से कोई गद्दी, आप आसन, कंबल इत्यादि रख करके भी आप बैठ सकते हैं, जिससे आपके मेरुदंड को सीधा रखने में सहायता मिलेगी। और मेरुदंड को सीधा रख करके आप प्राणायाम करते हैं तो आपके लाभ दस गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यदि मेरुदंड सीधा नहीं रहता है तो आपके लाभ बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं। इस चीज़ का आपको हमेशा विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो ध्यान रखना है कि मेरुदंड आपकी अवस्था में सीधा रहे। इसके बाद हम लोग नासिका का प्रयोग करते हैं। हमारी जो बाईं नाक है वो हमारे चंद्र ऊर्जा के साथ जुड़ी हुई है, हमारी दाईं नाक सूर्य ऊर्जा के साथ जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर हमारा कार्य है चंद्र ऊर्जा को जागृत करना। तो इसमें, इस अभ्यास में हम लोग अपने बाईं नाक पर विशेष रूप से ध्यान लगाएंगे। तो ध्यान से पूर्व हमारी होती है हाथ की स्थिति, जिसे हम मुद्रा कहते हैं। तो दो तरह की मुद्रा यहाँ पर दिखलाई पड़ती है, एक है नासिकाग्र मुद्रा और दूसरी है विष्णु मुद्रा। ये दोनों ही मुद्रा प्राण मुद्रा के नाम से भी जानी जाती हैं। तो हम लोग यहाँ पर सरल नासिकाग्र मुद्रा का प्रयोग करेंगे, जिसमें हम हमारी मध्यमा यानी कि जो बीच की बड़ी उंगली है उसे हम अपने दोनों भौहों के बीच में इस तरह से रख देते हैं। अभ्यास को एक बार अच्छे से समझ लेना और उसके बाद अभ्यास को आप मेरे साथ में दोहरा सकते हैं। फिर यहाँ से अभ्यास के लिए हम अंगूठे से अपनी दाहिनी नाक को बंद कर लेते हैं। जब भी आप अंगूठे से नाक को बंद करेंगे, आपको हल्का सा ही दबाव नाक पे देना है कि नाक बंद हो जाए। इतना ज़्यादा दबाव नाक पे नहीं लाना है कि आप नाक को पूरा टेढ़ा कर दें। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि हल्के से ही दबाव दें। फिर इसके बाद लंबा धीमा गहरा श्वास आपको बाईं नाक से धीरे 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 अंदर लेना है। लंबा गहरा श्वास बाईं नाक से अंदर पूर्ण होते ही धीरे से बाईं नाक से ही आपको श्वास को धीरे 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 बाहर को छोड़ना है। तो इस तरह से ये आपका अभ्यास चलेगा। चंद्रभेदी प्राणायाम में हम सिर्फ और सिर्फ अपने बाईं नाक से ही श्वास लेते हैं और बाईं नाक से ही श्वास छोड़ते हैं। सामान्य अभ्यास में, एक प्रारंभिक स्थिति के अभ्यास में यदि आप बिगिनर हैं, आपने कभी प्राणायाम पहले नहीं किया है, तो ऐसे में यदि आप इसकी जो इसका पहला पड़ाव है उसमें अभ्यास करेंगे तो सिर्फ हम लोग लंबा धीमा गहरा श्वास अंदर लेते हैं, फिर लंबा धीमा गहरा श्वास बाहर छोड़ते हैं। श्वास लेने और छोड़ने के बीच में ना तो हम श्वास को रोकते हैं और ना ही लेने और छोड़ने में उतावलापन दिखाते हैं। हम धीरे धीरे लंबा धीमा गहरा श्वास लेते हैं और धीरे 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 लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ते हैं। तो इस तरह से ये हमारा प्राणायाम चलता है। हम लोग इस अभ्यास का पूर्ण रूप से लाभ प्राप्त करने के लिए कम से कम 10 से 15 बार श्वास प्रश्वास बाईं नाक से लेते हैं और छोड़ते हैं। तो चलिए अभ्यास की शुरुआत करते हैं। पहले चरण की हम लोग शुरुआत कर रहे हैं जिसमें हम लोग सिर्फ श्वास लेंगे और छोड़ेंगे बाईं नाक से। यही चरण आगे बढ़कर अंतर कुंभक के साथ में आता है, यानी कि श्वास को हम लोग रोकते हैं। प्राण को अंदर लाने के बाद हम अपने अंदर, अपने शरीर के अंदर, अपने ऊर्जा स्वरूप के अंदर इसे स्थायी बनाते हैं, यानी कि हम अंतर्कुंभक करते हैं, श्वास को नाक को बंद करके रोक लेते हैं और फिर धीरे से छोड़ते हैं। ये इसका दूसरा चरण होता है। और तीसरे चरण में आगे जाकर के हम लोग इस अभ्यास को बंद के साथ में करते हैं। तीन बंद हमारे शरीर में उपयोग होते हैं, मूल बंद, जालंधर बंद, उड़ियान बंद।
मूल बंद जो मूल हमारे नीचे से होकर के आता है और उड़ियान बंद हमारे पेट के पास से आता है और जालंधर बंद हमारे गले के पास से आता है। तो ये बंद के साथ होता है। ये स्थिति कठिन अभ्यास करने वालों के लिए सहायक होती है। सामान्य अभ्यास करने वालों के लिए सिर्फ सामान्य श्वास और प्रश्वास ही बहुत ज़्यादा लाभदायक होती है। चलिए एक सामान्य अभ्यास को हम समझते हैं और इस अभ्यास का पूरा फायदा लेते हैं। तो अभ्यास के लिए जैसे मैंने आपको बतलाया था, हम लोग नासिकाग्र मुद्रा की तरफ बढ़ेंगे। बाएं हाथ को आप ज्ञान या फिर चिन्ह मुद्रा के साथ रख सकते हैं। मुद्रा के लिए आपने अपनी पहली उंगली के पोर को यानी कि ऊपरी हिस्से को अंगूठे के ऊपरी हिस्से से मिला लेना है। बाकी की ये तीन उंगलियां हल्की सी मुड़ी और ढीली रहेंगी। इस तरह से आपको इसको अपने जंघा के ऊपर रख लेंगे। अब अपने दाहिने हाथ से मुद्रा को अपने चेहरे के आगे लाएंगे, जिसमें यहाँ पर आपकी पहली उंगली आपके माथों, माथे के ऊपर आ गई है, दोनों भौहों के बीच में। अब यहाँ से हम लोग अपने अंगूठे से दाहिनी नाक को बंद करेंगे। धीरे से लंबा गहरा श्वास बाईं नाक से प्रवेश करवाएंगे। श्वास को लेते वक्त आपने अपना पूरा ध्यान नाक के आगे वाले हिस्से पर रखना है, जहां से श्वास अंदर प्रवेश कर रही है। श्वास पूर्ण अंदर जाने के बाद धीरे धीरे आपको लंबा धीमा गहरा श्वास अपने बाईं नाक से ही बाहर निकालना है। दोबारा से लंबा धीमा गहरा श्वास लेंगे। और लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ेंगे। इसी प्रक्रिया को दोहराते जाइए और आपको लगभग 10 से 15 बार अपने बाएं नाक से ही श्वास लेनी है और बाएं नाक से ही धीमे धीमे श्वास छोड़नी है। तो शुरुआत में दोस्तों हम लोग 10 से 15 बार इस अभ्यास को करते हैं। यदि आप 10 बार कर रहे हैं तो समझ लीजिए हफ्ते डेढ़ हफ्ते बाद, 2 हफ्ते बाद जैसे जैसे आपका अभ्यास स्थिर होने लग जाए, स्थायी होने लग जाए, तो इसे बढ़ा के 15 बार कर लें और फिर धीरे धीरे इसे ही बढ़ा करके आप 20 बार की ओर लेके जा सकते हैं। जितना ज़्यादा लंबा समय आपका बीतेगा प्राणायाम में, उतना ज़्यादा फायदा आपको मिलेगा।
परंतु यहाँ पर श्वास ऐसा नहीं है कि आधा आधा घंटे तक आप चंद्रभेदी प्राणायाम कर रहे हैं। श्वासों की गिनती के साथ में इस प्राणायाम को आप करेंगे, ना कि समय के साथ में। प्राण जो है वो समय से परे हैं, तो इसे समय में बात करके प्राणायाम के अभ्यास को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। समय से ये परे हैं, ये समय से पहले भी थे, समय के साथ भी हैं और समय के बाद भी रहेंगे। जो प्राण है ये हमेशा इस चराचर जगत में विद्यमान थे, हैं और हमेशा ही रहेंगे। इसीलिए प्राणायाम के अभ्यास को समय के साथ ना बांधें, अभ्यास को प्राण के साथ ही बांधें। तो शुरुआत में 10 श्वास और प्रश्वास लेंगे, उसे बढ़ा के धीरे धीरे 15 तक जाएंगे, फिर ऐसे ही धीरे धीरे बढ़ा के 20, 25, 30, इस तरह से आप बढ़ाते इसे जाएंगे। बहुत ज़्यादा आपने लंबा नहीं बढ़ाना है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, इसको करने के लाभ भी हैं परंतु इसके लिए सावधानियां भी हैं। सावधानियों का भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना। मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि जो लोग इंट्रोवर्टेड हैं, अंतर्मुखी हैं, बहुत ज़्यादा अंतर्मुखी हैं, उन्हें इस अभ्यास को नहीं करना चाहिए। जितना ज़्यादा आपके अंदर तनाव है, परेशान है, उसके अनुसार आप अपने लाभ अभ्यास को बड़ा और कम कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको लगता है कि हाँ तनाव बहुत ज़्यादा है, चिंता बहुत ज़्यादा सता रही है, तो ऐसे में अभ्यास को आप लगभग 15 से 20 बार कर सकते हैं, उसे बढ़ा करके 30-40 बार तक जा सकते हैं। यदि आपने सिर्फ आपको थकान हो रही है, थकान की वजह से आपका मन नहीं लग रहा है काम में, तो 15 से 20 बार श्वास प्रश्वास करेंगे तो आपको लाभ मिल जाएगा। उससे ज़्यादा करने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये प्राणायाम आपके मन मस्तिष्क को शांत करता है, उसके साथ ही आपके शरीर की जो प्रोसेस है, जो वर्किंग प्रोसेस पावर है, उसे भी ये धीरे-धीरे शांति की ओर लेके चला जाता है। तो ऐसे में शरीर आपका ढीला हो जाएगा, मन भी एकदम से शांत हो जाएगा, तो आप काम नहीं करना चाहेंगे। तो दोस्तों, यदि आप काम के बीच में इस प्राणायाम को करना चाहते हैं तो थोड़े समय के लिए करें, ताकि इसको करने से आपको लाभ मिले और आप इसकी हानियों से भी बचे रहें। हर चीज को करने के लिए, चाहे वो प्राणायाम योग का अभ्यास ही क्यों ना हो या फिर एक पानी, चाय या कुछ भी पीना खाना हो, ऐसे में कोई भी चीज अपनी आवश्यकता से जब ज्यादा हो जाती है तो वही विकार उत्पन्न करती है। ऐसे ही है योग का अभ्यास। योग का अभ्यास इसीलिए कहते हैं कि सही जानकारी और उचित मात्रा की जानकारी होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो इस तरह से इन सभी चीजों का आपने विशेष रूप से ध्यान रखना है। ज्वर की स्थिति में यानी कि फीवर में, आपको जुकाम इत्यादि की स्थिति में यानी कि आपको कोल्ड हो रहा है, फ्लू है, फीवर है, ऐसी स्थिति में भी इस प्राणायाम को बिल्कुल भी नहीं करना है। ऐसा ना समझें कि बुखार है, शरीर का तापमान बढ़ा है और उसे घटाने के लिए इस प्राणायाम करेंगे, नहीं। सही जानकारी ये है कि जो ज्वर होता है, हमारे शरीर में जो बुखार आता है, वो हमारे शरीर की एक प्यूरिफिकेशन की प्रोसेस होती है कि हमारा शरीर के अंदर कोई विजातीय द्रव्य इतना बढ़ गया है कि शरीर अब अपने आप को गर्म करके उस विजातीय, चाहे वो द्रव्य रूप में हो, चाहे वो गैसीय रूप में हो, चाहे किसी भी रूप में, ठोस रूप में हो, उसको वो भस्म करके, चाहे वो उसको गैस में तब्दील करेगा या उसको मल या मूत्र रूप में तब्दील करके हमारे शरीर से बाहर निकालता है। इसीलिए बुखार में क्या होता है, हमें पसीना आता है, ताकि हमारे अंदर के जो भी टॉक्सिन्स हैं, जो गंदगी हैं, वो बाहर निकल सके। तो ऐसे में यदि आप अपने शरीर का तापमान बदलेंगे तो आपको नुकसान होगा, लाभ नहीं होगा। इसीलिए सही जानकारी का उपयोग कीजिए और अभ्यास का आनंद उठाइए। तो ये सारी जानकारी थी हमारी चंद्रभेदी प्राणायाम की। मैंने आपको समय भी बता दिया है, समय के साथ मैंने आपको सावधानी और लाभ भी बता दिए हैं। हर चीज को ध्यानपूर्वक सुनना, समझना और विधि को भी अच्छे से समझना और विधि के साथ ही आप अभ्यास को करेंगे। यदि आपके दाहिने हाथ में कोई समस्या है, कंधे में कोई समस्या है, जिसकी वजह से आप दाहिने हाथ का प्रयोग नहीं कर सकते हैं मुद्रा के लिए, तो आप बाएं हाथ का भी प्रयोग करके इस प्राणायाम को कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं, आप बाएं हाथ से भी कर सकते हैं, परंतु कोशिश कीजिएगा कि दाएं हाथ से कर पाएं यदि आपका दायां हाथ सक्षम है। यदि दायां हाथ सक्षम नहीं है किसी कारण से, तो आप इसे बाएं हाथ से भी कर सकते हैं। और ध्यान रखिए, जो मैंने आपको पहले बताया, मेरुदंड एकदम से सीधा रहेगा, तभी आपको इस प्राणायाम के अधिकतम लाभ मिलेंगे। चलिए, ये थी सारी जानकारी हमारी चंद्रभेदी प्राणायाम की। इसी के साथ करता हूं मैं इस वीडियो की समाप्ति। नमस्कार।